मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग मैं आपको जो है कुछ ऐसे सत्रह उपाय बताने जा रहा हूं। आपके लिए ऐसे सत्रह उपाय हम लोग लेकर के आए हैं जिनको प्रयोग में लेने से किसी भी तरीके की समस्या और संकट होगी आप उससे तुरंत मुक्ति पा सकते हैं। और ये उपाय बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही प्रभावशाली हैं। ये आपको आपके जीवन में जो भी समस्या बाधा आ रही है उससे मुक्ति अवश्य दिलाएंगे। तो इन सत्रह उपायों में से कोई भी पांच या सात उपाय अगर आप करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। तो आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। जीवन में कई तरीके की समस्याएं हो सकती हैं, जैसे स्वास्थ्य का खराब रहना, अशांति होना, धन की कमी, बिजनेस ठीक से ना चलना, कार्य में बाधाएं आना, नौकरी ना मिलना, रोजगार की प्राप्ति ना हो पाना या नौकरी में कोई विघ्न बाधा रहना। इन तरीके इस तरीके की सभी समस्याओं से बचना है या इन्हें समाप्त करना चाहते हैं तो बहुत ही आसान टोटका आपको आपके लिए लेकर के आया हूं। आपकी हर समस्या को ये हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। इनको आपको बहुत ही श्रद्धा और विश्वास के साथ प्रयोग में लाना चाहिए। और साथ में ये भी जरूर कहना चाहूंगा कि अगर आप मंदिर, पूजा पाठ, दरगाह, बाबा, ज्योतिषी, गुरु, देवी देवता आदि सभी जगहों पर भटकने के बाद अब आप निराश हो चुके हैं, हताश हो चुके हैं, कोई शांति और सुख आपको नहीं मिल पा रहा है और संकटों का जरा भी समाधान ना हो रहा हो, तो ये जो उपाय हैं आपके बड़े से बड़े मृत्युतुल्य कष्ट को आप दूर कर सकते हैं। इन उपायों को आपको पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ आजमाना जरूर चाहिए। शास्त्रों के अनुसार इसके लिए तीन शर्तों का पालन करना जरूरी है। यदि आप शर्तों का पालन करते हैं तो आपको ये उपाय बहुत अच्छा फायदा दे सकते हैं। पहली शर्त यह कि किसी भी प्रकार का नशा इस दौरान आपको नहीं करना चाहिए। दूसरी शर्त यह है कि स्त्रियों का पूर्ण आदर और सत्कार सम्मान करना चाहिए। तीसरी ये कि खुद के बारे में और दूसरों के बारे में कुछ भी नकारात्मक आप ना तो सोचेंगे ना तो बोलेंगे, यानी अपने बारे में या दूसरे के बारे में निगेटिव थॉट आपको अपने मन में नहीं लाना है। यदि आप ये उपाय न भी करें तो अंतिम उपाय जो है, अगर आप कुछ उपाय नहीं कर पा रहे हैं तो जो सबसे आखिरी उपाय है उसको अगर आप कर लेंगे तो आपके अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। सबसे पहला कपूर का उपाय है। प्रतिदिन सुबह और शाम को घर में संध्या वंदन के समय कपूर अवश्य जलाना चाहिए। हिंदू धर्म में संध्या वंदन, आरती या प्रार्थना के बाद कपूर जला करके भगवान की आरती करने की परंपरा रही है। पूजा आरती आदि के आदि धार्मिक कार्यों में कपूर का विशेष महत्व बताया गया है। रात्रि में सोने से पूर्व कपूर जला करके सोना बहुत ही लाभदायी माना जाता है। इससे नींद बहुत अच्छी आती है और जो नींद में बुरे विचार वगैरह आते हैं, बुरे सपने वगैरह आते हैं, उससे आपको मुक्ति मिल जाती है।
घर के वास्तु दोष मिटाने में भी कपूर का बहुत बड़ा महत्व है। यदि सीढ़ियों, टॉयलेट या किसी गलत दिशा में कुछ चीज़ें कंस्ट्रक्ट हो गई हों, कोई गलत दिशा में कोई निर्माण हो गया हो, तो उन सब जगहों पे कपूर के एक एक दो दो टुकड़े रख देने चाहिए। थोड़े दिन में वो कपूर अपने आप वेपराइज हो जाएगा, उड़ जाएगा और फिर आपको वहाँ दूसरी टिकिया रख देनी चाहिए। ये उपाय आप लगातार करते रहेंगे तो उस जगह का वास्तु दोष आपको परेशान नहीं करेगा। दूसरा उपाय है हनुमान चालीसा का। प्रतिदिन संध्या वंदन के समय जब भी आप पूजा पाठ करते हैं तो हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। संध्या वंदन घर में करें या मंदिर में करें, सुबह शाम आप करें तो बहुत अच्छा फायदा मिलता है। पवित्र भावना और शांतिपूर्वक तरीके से हनुमान चालीसा पढ़ने से हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है, जो हमें हर तरह की जानी अनजानी, होनी अनहोनी से सुरक्षित रखती है, बचा करके रखती है। धूप, दीप, चंदन, कुमकुम, अष्टगंध, जल, अगर, कपूर, गाय का घी, गुड़, पुष्प, फल, पंचामृत, पंचगव्य, नैवेद्य, हवन, शंख, घंटा, रंगोली मारना, आंगन का अलंकरण करना, तुलसी, तिलक, मौली यानी जो कलावे हम लोग उसमें कलाई पर बांधते हैं, स्वास्तिक, ओम, पीपल, आम और केले के पत्तों का हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व बताया गया है। भोजन करने से पूर्व कुछ मात्रा में भोजन को अग्नि को समर्पित करने से विश्वदेव यज्ञ पूर्ण हो जाता है। इससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। जाने अनजाने कोई भी बाधा आ रही होगी, सिर्फ इतना सा उपाय करने से अपने भोजन में से कुछ अंश गाय के लिए और पहला जो अंश है वो उसका थोड़ा सा हवन कर देने से आपके जीवन में बहुत से बहुत बड़ी से बड़ी समस्याओं का समाधान इस उपाय, इस टोटके को कर देने से हो जाता है। इसके अलावा गुड़ और घी से भी आप छोटा सा उपाय कर सकते हैं। आइए जानते हैं। हिंदू धर्म में धूप देने और दीप जलाने का बहुत ज़्यादा महत्व है। सामान्य तौर पर धूप दो तरह से दी जाती है, पहले गुग्गुल और कपूर से और दूसरी गुड़ और घी मिला करके जलते हुए कंडे पर यानी उपले पर उसे रखा जाता है। गुड़ और घी और चावल से दी गई धूप का जो महत्व है वो बहुत अच्छा होता है। उससे किसी भी तरीके की ऊपरी बाधा हो, किसी भी तरीके का तंत्र मंत्र हो, उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। इवन नज़र दोष वगैरह की मुक्ति के लिए भी ये बहुत चमत्कारी मानी जाती है। धूप देने के नियम क्या हैं? रोज धूप नहीं दे पाए तो त्रयोदशी के दिन, चतुर्दशी के दिन, अमावस्या के दिन और चतुर्दशी तथा पूर्णिमा को सुबह शाम धूप अवश्य देनी चाहिए। सुबह दी जाने वाली धूप देवगणों के लिए और शाम को दी जाने वाली धूप जो होती है वो आपके पितरों के लिए होती है। पितरों के लिए सिर्फ श्राद्ध पक्ष में धूप अगर आप दें तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। धूप देने के पूर्व घर की साफ सफाई कर दें। पवित्र रह करके, पवित्र होकर के आपको धूप देनी चाहिए। धूप ईशान कोण में ही देनी चाहिए। घर के सभी कमरों में धूप की सुगंध फैल जाना चाहिए। धूप देने और कपूर का असर रहे तब तक किसी भी प्रकार का संगीत नहीं बजाया जाना चाहिए। यानी जब तक आप धूप दे रहे हैं, जब तक धूप का प्रभाव घर में है, तब तक कोई म्यूजिक वगैरह आप ना चलाएं। हो सके तो कम से कम बात करें, आपस में भी थोड़ा मौन रह करके आपको उसका लाभ लेना चाहिए।
नारियल का उतारा करना, जो हम लोग पूजा में नारियल लेते हैं, पानी वाला नारियल, जटाजूट वाला, भूरा वाला नारियल जो है उसको ले लीजिए और उसे अपने सिर के ऊपर से 21 बार उतार लें। उतारने के बाद उसी किसी देवस्थान में जा करके जहाँ पर हवन होता हो वहाँ डाल करके उसे अग्नि में जला देना चाहिए। ऐसा परिवार के जिस व्यक्ति पर संकट हो या जिसके साथ समस्या चल रही हो उसके ऊपर से करें। ये उपाय किसी भी मंगलवार या शनिवार को करें तो बहुत अच्छा फायदा मिलता है। 5 शनिवार लगातार ऐसा करने से अचानक आए हुए कष्ट से मुक्ति मिल जाती है। यदि किसी सदस्य की सेहत खराब हो तो उसके लिए ये उपाय बहुत ही कारगर, बहुत ही उत्तम, बहुत ही चमत्कारी माना जाता है। हर गुरुवार को मंदिर जाना चाहिए। शिव मंदिर, भगवान भोलेनाथ के मंदिर में सोमवार, हनुमान जी के मंदिर में मंगलवार, दुर्गा जी के मंदिर में बुधवार और शुक्रवार, काली जी के मंदिर में शुक्रवार, शनि देवता के मंदिर में शनिवार और विष्णु देवता के मंदिर में गुरुवार को जाने का उल्लेख हमारे शास्त्रों में मिलता है। कुछ कुछ शास्त्रों में विष्णु जी की पूजा गुरुवार के साथ साथ रविवार के दिन भी बताई गई है। गुरुवार को गुरुओं का वार माना गया। हालांकि गुरुवार का महत्व इसलिए नहीं है कि वो गुरुओं का वार है, लेकिन उसको गुरु गुरु ग्रह बृहस्पति से जोड़ करके देखते हैं। इसलिए आपको गुरुवार के दिन, अगर आप रोज मंदिर नहीं जा सकते हैं तो जितने भी देवी देवता उनको आप गुरु मानिए। गुरुवार के दिन आप जाने का प्रयास करें तो आपको फायदा अवश्य मिलता है। रविवार की दिशा पूर्व की है, किंतु गुरुवार की दिशा ईशान की है। ईशान में ही सभी देवी देवताओं का स्थान माना गया, इसलिए जो व्यक्ति गुरुवार को मंदिर जाता है वो सभी देवी देवताओं को एक साथ प्रसन्न कर सकता है। और देवताओं के देवगुरु जो हैं वो बृहस्पति देवता हैं, तो उनकी कृपा भी आपको बहुत आसानी से मिलती है। हिंदू धर्म में रविवार और गुरुवार को पवित्र और सर्वश्रेष्ठ दिन माना गया है। इस दिन मंदिर जाने का महत्व बाकी दिनों से अधिक है। दोनों ही वार में गुरुवार को प्रथम माना गया। प्रतिदिन मंदिर जाने से सकारात्मक भावना का विकास होता है और आपके मन और मस्तिष्क के लिए जरूरी है। और अगर आप रोज नहीं जा सकते, प्रतिदिन नहीं जा सकते, तो गुरुवार को मंदिर जरूर जाना चाहिए। ये कई तरीके की भावना जो है, ये भावना जो है कई तरीके के संकटों से बचा लेती है। जो रोज मंदिर जाकर के एक शुद्ध भावना अपने आप जो अंदर आपके डेवलप होती है, या जिसको इंट्यूशन आप कह सकते हैं, जो पॉजिटिव एनर्जी आपको वहाँ से मिलती है, वो कई प्रकार की नेगेटिव एनर्जीज को बहुत अच्छे से, बहुत बड़े-बड़े संकटों से आपको वो बचा लेती है। शास्त्रोक्त समय का ध्यान रखना चाहिए। पूर्णिमा और अमावस्या की तिथि में मान्यता के अनुसार कुछ खास दिनों में कुछ खास कार्य करने से बचना चाहिए। खास कार्य ही नहीं करने चाहिए, बल्कि अपने व्यवहार को भी इस दौरान संयमित रखना चाहिए। जानकार लोग ये कहते हैं कि प्रतिपदा, एकादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, पूर्णिमा, अमावस्या, चंद्रग्रहण, सूर्य ग्रहण, इन 8 दिन में पवित्र बने रहना चाहिए। इसी में आपकी भलाई होती है, क्योंकि इन दिनों में देव और असुर जो हैं वह सक्रिय होते हैं।
इसके अलावा सूर्योदय के पूर्व और सूर्यास्त के बाद भी सतर्क रहने की आवश्यकता होती है। सूर्यास्त के बाद के दिन अस्त तक के काल को महाकाल का समय कहा गया है। सूर्योदय से पहले के काल को देवकाल कहा जाता है। उक्त काल में कभी भी नकारात्मक बोलना या सोचना नहीं चाहिए, अन्यथा वैसी ही घटना आपके साथ घटित होने लगती है। सच बोलना चाहिए और वादा निभाना चाहिए। प्रचलित मान्यता और जनश्रुति के अनुसार आपको आपके पितृ और देवता सुन रहे होते हैं। आप जो कुछ भी बोलते हैं वो आवाज़ या ध्वनि विद्यमान रहती है, आपके बोलने का असर होता है, देवता उनके साथ होते हैं। जो सच बोलें और वो वादा आपको ज़रूर निभाना चाहिए। बहुत से लोग अपने स्वार्थ के लिए या निष्प्रयोजन झूठ बोलते रहते हैं। वे हर वक्त झूठी कसम खाते हैं। उनमें भी वे लोग अपराधी होते हैं जो कसम खा करके, झूठ बोल करके और धोखा दे करके अपना माल बेचते या व्यापार करते हैं। बहुत से लोग कई तरीके का वादा करके मुकर जाते हैं। यदि आप में इस तरीके की कोई आदत है तो इसे सुधारने का प्रयास करना चाहिए, अन्यथा आपकी प्रार्थनाओं और कामनाओं का कोई महत्व नहीं रह जाता। इसके अलावा गाय, कुत्ते, चींटी और पक्षियों को भोजन खिलाना बहुत अच्छा उपाय है। वृक्ष, चींटी, पक्षी, गाय, कुत्ता, कौवा, अशक्त मानव आदि प्राणियों को अन्न और जल की व्यवस्था करने से आपकी, आपको इनकी दुआ मिलती है। इनके तरफ से इनकी आत्मा जब संतुष्ट होती है, इनकी जो दुआ मिलती है उससे आपके बहुत सारे काम अपने आप हो जाते हैं। इसे वेदों के अनुसार पंचयज्ञ में से एक वैश्वदेव यज्ञ कर्म कहा गया है। अगर इस तरीके के निरीह प्राणियों को आप भोजन और अन्न की व्यवस्था, जल की व्यवस्था करते हैं तो ये सबसे बड़ा पुण्य शास्त्रों में माना गया है। इसके अलावा जो जलचर जीव हैं, जैसे पानी में होने वाली मछलियाँ, कछुए आदि, इसके अलावा और भी जो जीव अंदर होंगे उनको नित्य आटे की गोलियां बना करके खिलाना चाहिए और चींटियों को भुने हुए आटे में कुछ शक्कर का बूरा मिला करके पंजीरी बना करके किसी खुली जगह पर डालने से बहुत अच्छा पुण्य प्राप्त होता है। प्रतिदिन कौवे या पक्षियों को दाना डालने से पितृ तृप्त होते हैं। प्रतिदिन चींटियों को दाना डालने से कर्ज और संकट से मुक्ति मिलती है। प्रतिदिन कुत्ते को रोटी खिलाने से आकस्मिक संकट दूर होते हैं और प्रतिदिन गाय को रोटी खिलाने से आर्थिक समस्याओं का नाश होता है, आर्थिक संकट से मुक्ति मिलती है। तो ये उपाय आप अगर और कोई उपाय ना कर सके तो कम से कम ये उपाय करने का नियम आपको जरूर अपने जीवन में बनाना चाहिए। माता काली से क्षमा प्रार्थना। अगर किसी मानसिक कलह, तनाव या परेशानी से आप जूझ रहे हो तो शुक्रवार के दिन माता काली के मंदिर जाकर के उनसे अपने द्वारा किए गए सभी जाने अनजाने पापों के लिए क्षमा मांग लें और फिर कभी कोई बुरा कार्य नहीं करने का उनसे वादा करें, उनके सामने संकल्प लें। आपको ध्यान ये रखना होगा कि वादा निभा सकते हो तो ही करना चाहिए, अन्यथा आप मुसीबत में पड़ सकते हैं। यदि आपने ऐसा पांच शुक्रवार नियम से कर लिया तो आपके काम में आ रही जो भी बाधा, जो संकट है, वो तत्काल आपको दूर होते हुए अनुभव हो जाएंगे।
दूसरा उपाय यह है कि 11 या 21 शुक्रवार को कालिका माता के मंदिर जाएं और क्षमा याचना करते हुए अपनी क्षमता के अनुसार नारियल, हार, फूल चढ़ा करके प्रसाद बांटें। माता काली की पूजा लाल कुमकुम, अक्षत, गुड़हल के लाल फूल और लाल वस्त्र या चुनरी अर्पित करके आपको करनी चाहिए। भोग में हलवे या दूध से बने हुए किसी मिष्ठान का आप भोग समर्पित कर सकते हैं। अगर पूरी श्रद्धा से माता की उपासना की जाए तो आपको हर मनोकामना में आपको सफलता मिलती है, मनोकामना आपकी सारी पूर्ण होती है। अगर माँ प्रसन्न हो जाती हैं तो माँ के आशीर्वाद से आपका जीवन बहुत ही सुखद हो जाता है। जल अर्पित करना, एक तांबे के लोटे में जल लें और उसमें थोड़ा सा लाल चंदन मिला लें। उस पात्र को अपने सिरहाने रख करके रात में आपको सोना चाहिए। प्रातःकाल सबसे पहले उस जल को तुलसी के पौधे में चढ़ा दें। ऐसा कुछ दिन करेंगे तो धीरे धीरे आपकी समस्याएं जो बहुत विकट इस समय आपके लिए बनी हुई हैं उससे आपको मुक्ति फिर मिलने लगेगी। अगला उपाय है हनुमान जी को सिंदूर और चमेली के तेल का चोला समर्पित करना। हनुमान जी को पांच शनिवार और पांच मंगलवार लगातार आपको सिंदूर और चमेली के तेल का चोला समर्पित करना चाहिए। इस उपाय को करने से तुरंत ही संकटों से मुक्ति मिल जाती है। इसके अलावा प्रति मंगलवार या शनिवार को बड़ के पत्ते पर आटे का दिया जला करके उसे हनुमान जी के मंदिर में रखना चाहिए। ऐसा कम से कम 11 मंगलवार और 11 शनिवार आप करते हैं तो आपके जीवन में चमत्कार अनुभव आप अवश्य करेंगे। छाया दान करना, शनिवार को एक कांसे की कटोरी में सरसों का तेल और एक रुपए का सिक्का उसमें डाल करके उसमें अपनी परछाई देखें और तेल जो दान में तेल लेते हैं, तेल मांगने वालों को आप ये तेल दे सकते हैं या फिर इस पात्र को, इस कटोरी को पीपल के पेड़ के नीचे भी रख करके आप आ सकते हैं। आप अगर शनिवार के दिन ये उपाय करते हैं तो इससे आपके ऊपर किसी भी तरीके का संकट होगा उससे आपको मुक्ति अवश्य मिल जाएगी। ये उपाय कम से कम आपको पांच शनिवार करना चाहिए। इससे आपके जीवन में जो भी शनि की पीड़ा होगी वह शांत हो जाएगी और शनि देवता की कृपा से आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। जप करने से संकटों से मुक्ति मिलती है। सभी तरीके के बुरे काम छोड़ करके प्रतिदिन राम नाम का जाप करना चाहिए या फिर गायत्री मंत्र या महामृत्युंजय मंत्र का जाप आप शुरू कर सकते हैं। ध्यान रहे कि इसमें किसी भी तरीके का आपको उसमें कोई विघ्न नहीं आना चाहिए। आप जो जाप करें तो फिर वो क्रम टूटना नहीं चाहिए। कम से कम 45 दिन या 90 दिन कोई भी एक मंत्र चुनिए, ओम नमः शिवाय चुनिए, राम नाम चुनिए, महामृत्युंजय चुनिए, गायत्री मंत्र चुनिए, भगवान विष्णु का कोई मंत्र चुनिए, तो उसको आप नियम पूर्वक करिए। फिर उसमें कोई व्यतिक्रम ना हो, उसमें कोई किसी भी तरीके का विघ्न बाधा ना आए। आप अगर एक समय तय करते हैं तो उस समय पर आप 45 दिन या 90 दिन का संकल्प लेकर के करिए। जीवन में चमत्कार अनुभव आप अवश्य करेंगे। किसी भी तरीके की विघ्न बाधा होगी उससे आपको मुक्ति अवश्य मिलेगी।
कम से कम 90 दिन तक लगातार सुबह शाम अगर आप जाप नियम से करते हैं तो इस जाप का असर आपके ऊपर शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे संकट जो है वो दूर होने लगेंगे। इस तरीके का मंत्र जाप करने के दौरान झूठ नहीं बोलना चाहिए, तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए और किसी भी प्रकार का नशा करने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा इसके बुरे परिणाम आपके सामने आ सकते हैं। राम का नाम अगर आप लेते हैं तो वो आप दिन भर भी जाप सकते हैं। जब आप एक बार माला का जो आपका नियम है वो करने के बाद दिन भर चलते फिरते भगवान राम का नाम मन में लिया जा सकता है। कलयुग में भगवान राम के नाम से बड़ा कोई मंत्र नहीं है। तो दोस्तों, इन उपायों को आप करेंगे तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। आइए इसी क्रम में कुछ और उपाय जान लेते हैं। व्यापार में लाभ के लिए आपको कौन सा उपाय करना चाहिए? यदि आपका बिजनेस ठीक नहीं चल रहा और आपको लगता है कि उसे किसी की नज़र लग गई है तो ये जो उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये आपके लिए बेहद चमत्कारी सिद्ध होगा। करना यह है कि इसके लिए आपको अमावस्या या शनिवार की सुबह एक नींबू लेना है और उसको चार टुकड़े में काट लेना है। इसके बाद थोड़ी सी पीली सरसों, 21 काली मिर्च व 7 लौंग लेकर के बिजनेस वाले स्थान पर आप कहीं रख दें। फिर शाम के समय में इन सभी चीज़ों को काले कपड़े में बांध करके किसी सूखे कुएं में आप फेंक दें। ऐसे कुएं में फेंकना है जिसमें कोई पानी ना हो। हर महीने नियमित रूप से इस उस उपाय को करने से व्यापार पर लगी नज़र जो है वो दूर रहती है और व्यापार जो है निरंतर चलता रहता है। व्यापार में निरंतर आपको उन्नति मिलती रहती है। अगला उपाय बताने जा रहा हूं मनोकामना की पूर्ति के लिए। करना यह है कि हल्दी की सात साबुत गांठें, सात गुड़ की डली और एक रुपए का सिक्का ले लीजिए। इन तीनों चीजों को गुरुवार को पीले कपड़े में बांध करके किसी भी रेलवे लाइन के पार फेंक दें। आप जब ये उपाय कर रहे हो तब अपनी इच्छा को उस समय बोलते रहना है, इच्छा को आपको दबाना नहीं है। जो भी आपकी मनोकामना जिसे आप पूरा करना चाहते हैं, जिस काम में बाधा रही हो, उस मनोकामना को आपको बोलते रहना है। इसको बोलते हुए आपको इस पोटली को फेंकना है। ऐसा करने से बिना किसी बाधा के आपकी वो मनोकामना पूर्ण अवश्य होगी। दूसरा उपाय यह है कि किसी जरूरी काम पर अगर आप जा रहे हो और आप चाहते हैं कि आपका ये काम, ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाए, ये डील पूरी हो जाए, तो आपको क्या करना चाहिए। घर के आ, किसी भी कार्य से के लिए निकलते समय पहले विपरीत दिशा में चार कदम जाएं। इसके बाद कार्य पर आप अगर चले जाएं, ऐसा करना आपके कार्य को सफलता जरूर दिलाता है। ये बहुत ही माना हुआ टोटका है। तो करना यह है कि अगर आपको जिस भी दिशा, जिस आपके घर से जिस तरफ आपको जाना है उस तरफ ना जा करके पहले उल्टी दिशा में चार कदम जाएं, फिर मुड़ करके आप अपने काम की दिशा पर जाते हैं तो आपको आपके काम में सफलता अवश्य मिलती है। आखिरी उपाय आज का यह है कि घर में सुख शांति कैसे लाई जाए, घर में सुख शांति कैसे, समृद्धि कैसे स्थापित करें, इसको समझ लीजिए। परिवार में सुख शांति और समृद्धि चाहते हैं तो प्रतिदिन प्रथम रोटी के चार बराबर भाग करें। इन चारों भाग को एक एक करके क्रमशः पहला भाग गाय को, दूसरा भाग कुत्ते को, तीसरा भाग कौवे को और चौथा भाग चौराहे पर रख करके छोड़ देना चाहिए। ऐसा कोई भी व्यक्ति अगर करता है तो उसके घर में सुख शांति और समृद्धि सदैव बनी रहती है और परिवार में प्रेम भाव भी बना रहता है। किसी भी तरीके का नजर दोष, तंत्र मंत्र, जादू टोना वगैरह आपके परिवार पर फिर कारगर नहीं होता। कुछ भी कोई अगर तंत्र मंत्र करता है, गंदी क्रिया करता है, तो वो हमेशा निष्फल रहती है, वो निष्क्रिय रहती है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये बहुत ही सरल, बहुत ही प्रभावशाली टोटके, चमत्कारी उपाय जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होते हैं वो निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।